Hey guys and welcome back again. तो अब इस वाले वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं दूसरे रिक्वेस्ट की, get request, update request and delete request के बारे में। पिछले वीडियो में हमने एक फंक्शन बनाया था क्रिएट पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे मैं इसको लिख देता हूँ क्रिएट पोस्ट, और ये सही तरीके से वर्क भी कर रहे थे। हमने जाके देख लिया कि डेटाबेस के अंदर पूरी तरीके से डेटा आ चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें आ, उसी डेटा को गेट कीवर्ड की मदद से सारा डेटा हमें एक्सेप्ट करना है, ठीक है। और आ, कुछ डेटा को हमें अपडेट भी करना है, तो उसके लिए भी हम फंक्शंस यहाँ पे लिख सकते हैं। अब लोग यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले रीड डेटा को जनरेट करते थे। ओके, रीड वन, तो हमें खाली एक ही डेटा को रीड करना है, यू मान लो। बट उससे पहले मैं यहाँ पे थोड़ी बहुत सी जो है टाइटल लेट से MERN stack में थोड़ी बहुत सी पोस्ट को यहाँ पे जनरेट कर लेता हूँ ताकि जो है ईजी रहे मेरे लिए। MERN stack, MERN stack is easy for developers and okay that's it. Send कर देते हैं इस चीज़ को। ओके, एक और चीज़ लिख देते हैं, MERN stack one, MERN stack one, send. Okay, हो रहा है। अभी हमने तीन जो है पोस्ट बना ली है और तीन हमारे पास पोस्ट अभी के लिए अवेलेबल है, ठीक है। अब पहला रीड वन का जो फंक्शन है वो क्या करता है बेसिकली, तो वो हर एक आ, मतलब लेट्स से कि आप पहली पोस्ट को एक्सेप्ट करना चाहते हो, हमें सारी पोस्ट नहीं चाहिए, तो फर्स्ट पोस्ट एक्सेप्ट करने के लिए हम क्या कर लेते हैं, बेसिकली इससे पहले शायद मुझे आपको ये बताना चाहिए कि हम सारे गेट ऑल पोस्ट्स को कैसे एक्सेप्ट कर सके। गेट ऑल पोस्ट को एक्सेप्ट करना बहुत ही आसान है। आप एक वेरिएबल जनरेट कर सकते हो और यहाँ पे आप गेट ऑल या फिर जो भी आपको नाम आता है वो लिख सकते हो, गेट पोस्ट। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा रिक्वेस्ट स्लैश रिस्पॉन्स और उसके बाद इसके अंदर मैं यहाँ पे पोस्ट डॉट फाइंड वैल्यू को इस फाइंड का इस्तेमाल करके, मैं जब मैं फाइंड का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं सारी पोस्ट को एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो सारी पोस्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं और इसके अंदर यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको सॉर्ट करेंगे with the technique of character at. मतलब क्या है कि टाइम स्टैम्प की मदद से हम इसको अगर सॉर्ट आउट करना चाहते हैं कि कौन सी पोस्ट न्यू है, कौन सी पोस्ट ओल्ड है, ये अगर फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हमें लिखेंगे, निकलना पड़ेगा क्रिएटेड एट माइनस वन। ओके, इससे ये सॉर्ट हो जाएगा। Okay, created at, I think I misspell something, no no it's all right. तो ठीक है, अब एक्स का इस्तेमाल करके हम इसके अंदर के एरर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एग्जीक्यूटिव के लिए, मतलब मैं यहाँ पे इसके अंदर एरर एंड पोस्ट्स को ले रहा हूँ, पोस्ट्स, because ये जो फंक्शन है वो हमारे काम का है, बिकॉज यहाँ पे हम सारी पोस्ट को एक्सेप्ट करना चाहते हैं इन दैट केस. ओके, अब यहाँ पे अगर एरर आता है, if error then we wanna go with लॉग कीवर्ड और यहाँ पे हम एरर को पास आउट करेंगे। और अगर ये सही जा रहा है तो रिस्पॉन्स डॉट जेसन पोस्ट्स। वैसे कोई लॉग के अंदर भी ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्टली यहाँ पे रिस्पॉन्स डॉट जेसन जो है वो एरर को भेज सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट, दैट्स इट। ओके, तो हमने अब गेट पोस्ट का इस्तेमाल करना है, तो हम पहले क्या करेंगे, पोस्ट राउट के अंदर जाएंगे, इसी राउट को हम कॉपी करेंगे। अब हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ पे जो वैल्यू है वो है गेट, और यहाँ पे हम लिखेंगे get post, but before that हमें इसे कॉल करना पड़ेगा, तो गेट पोस्ट्स। ओके, यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे लिखते हैं get post, save it. Okay, let's go back here. अभी हमें गेट पोस्ट के ऊपर जाना है, तो गेट के रिक्वेस्ट के अंदर यहाँ पे लिखेंगे post, send. I can see we got an array. Inside that particular array we got our first object, second object and third object. Okay, all are there. And आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये सॉर्टेड हो चुका है with the technique of created at. मतलब जो हमारी न्यू पोस्ट है वो सबसे ऊपर आ चुकी है, जो हमारी ओल्डर पोस्ट है वो नीचे नीचे नीचे, ओके, इस फ्लो में आ चुकी है। तो यहाँ पे मैं इसको फटाफट से सेव कर लेता हूँ, फटाफट से सेव कर लेता हूँ, ओके, ताकि बाद में मुझे एक आइडिया मिल जाए कि हाँ यार ये वर्क हो रहा था, राइट। ओके, तो अब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, अब हम दूसरे फंक्शंस को भी बिल्ड करेंगे। तो दूसरे फंक्शंस को बिल्ड करने के लिए यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, आ, सबसे पहले गेट ऑल पोस्ट। अब हम रीड वन करेंगे, ओके, रीड वन मतलब हमें इस खाली एक ही पोस्ट को अभी के लिए रीड करना है। तो हम क्या कर सकते हैं, तो एक पोस्ट को रीड करने के लिए हमें mongodb की कुछ चीज़ें इस्तेमाल करनी पड़ेगी, जैसे लाइक इंटरनल कमांड्स। तो यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, कॉन्स्ट रीड कर लेते हैं, read read is equals to request slash response, and inside that we are going with constant slug. तो स्लग हमें कहाँ पे मिलेगा, मिलेगा रिक्वेस्ट डॉट पैराम्स के अंदर। ओके, तो पैराम्स के अंदर जो है हमें अपना स्लग मिल जाएगा, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। स्लग स्लग, ओके, स्लग यहाँ पे आपको, अब हम इसको प्रिंट करके चेक करेंगे कि ये वर्क कर रहा है नहीं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, रीड के लिए हम गेट के अंदर एक अलग राउट जनरेट करने वाले हैं, ठीक है। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे चलना पड़ेगा, यहाँ पे router dot get, but whether we going for the home page we wanna add a colon there and we need to pass slug there. Once we get that, तो जैसे हम यहाँ पे चलते हैं तो हमें क्या करना है, उस स्लग को ले, लेना है। तो वहाँ पे जो है हम रीड का इस्तेमाल करने वाले हैं। ओके, रीड, चलते हैं यहाँ पे, यहाँ पे control S with read. I hope you got the point. तो ये जो कीवर्ड है, ये कोलन, वो क्या करता है, वो बेसिकली स्पेसिफाई करता है कि जो स्लग है वो कोई सिंगल वैल्यू नहीं है, वो चेंज हो सकती है। ओके, वो चेंज होगी। तो उस तरीके से हम कहते हैं किस, मतलब यहाँ पे अगर मैं सिंपली वर्ड्स में आईडी लिख दूँ तो आईडी वन टू थ्री फोर जैसे वैसे हो सकते हैं, ठीक है। तो ये यही कह रहा है। तो स्लग सेव रीड। अब जैसे ही हम किसी ऐसे यूआरएल को फायर अप करेंगे, जस्ट लाइक मैं अगर यहाँ पे ऐड न्यू रिक्वेस्ट के ऊपर कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ स्लग, और यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ लोकल होस्ट 4000 पोस्ट स्लैश, जैसे मैं वन अप फायर अप कर दूँ, ठीक है, सेंड कर दूँ, कैंसिल कर दूँ, यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे पोस्ट कंट्रोलर्स के अंदर हमने यहाँ पे आई थिंक रीड के अंदर कुछ भी रिटर्न नहीं किया, एंड दैट्स वाई. बट अगर मैं यहाँ पे अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर टर्मिनल के अंदर चला जाऊँ, देख सकते हो कि यहाँ पे क्या आया, वन। तो वन क्या है बेसिकली, वन ये जो हमारा पैरामीटर है वो है वन, तो वो प्रिंट होगा, मतलब हमारा जो स्लग है वो हमें मिल रहा है, राइट। तो स्लग हमें मिल रहा है, तो हम अब आगे, आगे क्या करेंगे, उसी स्लग की मदद से अपने डेटाबेस के अंदर उसी पर्टिकुलर डेटा को फाइंड आउट करेंगे, एंड दैट्स इट. तो यहाँ पे लिखेंगे post dot find one, and इस फाइंड वन के अंदर हम पास आउट करेंगे स्लग, ठीक है। स्लग की मदद से हम उसको फाइंड आउट कर रहे हैं। एग्जीक्यूटिव और एरर पोस्ट, एरर पोस्ट के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे if error is equals to, आप लॉक कर सकते हो response dot JSON which is for error, second response dot JSON post, save it. Now let's check this out. One null, hmm, okay, but हमें यहाँ पे मैसेज डालना है not found. Okay, that's great. अब हम क्या कर लेते हैं, अब हम सेंड कर लेते हैं। Um, okay, we got that, we, we see that find one, we wanna set it as a not found, but it's pull up. Uh, okay, mm, okay, let's go with this way, return response dot json, and we see that um, okay, message dot not found. और इससे पहले कि ये बंद हो जाए मैं यहाँ पे यहाँ पे रिटर्न करना चाहूँगा, ठीक है गाइस।
Guys, okay, that's it, not found. But if I go with uh, a very creative stuff like this way, हाँ ये हमारा स्लग है, पोस्ट के अंदर चलते हैं, स्लग के अंदर सेंड, आ ओके, हमारा क्रैश हो गया system. Let's check this out. Cannot set header after they are sending to the client. Cannot set header after they send to the client. Mm. Okay, let me just check this out. Um, hold on a second. तो यहाँ पे इस रिटर्न कीवर्ड की वजह से हमें वो एरर शोकेस हो रहा था, तो मैं यहाँ पे इसे डिलीट मार ले डिलीट कर लेता हूँ और जो एरर है उसको बस मैं खाली लॉक कर लेता हूँ। वैसे भी हमें जो रिटर्न मिलने वाला है वो नल ही मिलने वाला है, तो हम यहाँ पे बस एरर को ऐसे ही प्रिंट करेंगे। Okay, save it, let's check this out. यहाँ पे send, we got that particular data. Okay, तो हमें वो डेटा पर्टिकुलरली यहाँ पे मिल चुका है। सो दैट्स इट। ओके, तो मैं यहाँ पे वीडियो को बहुत ही शॉर्ट रख रहा हूँ बिकॉज पिछला वीडियो तो वाकई में बहुत बड़ा था और इस वाले वीडियो के अंदर मैं ऐसे शॉर्ट ही रख रहा हूँ। तो हमने दो प्रॉपर्टीज़ देखी, read and get all post. Get all post के अंदर हमने सारी पोस्ट को एक साथ ले लिया, रीड वन के अंदर हम एक ही पोस्ट को ले रहे हैं। तो अब ये कहाँ पे इस्तेमाल होगा? तो जब भी हम अपने होम पेज के होम पेज के अंदर होंगे तो हमें अपनी सारी वैल्यू चाहिए, राइट? हमें अपने सारे पोस्ट देखने हैं। और दूसरी चीज़, जब हम उस पोस्ट के ऊपर क्लिक कर रहे हैं तो हमें उसी डेटा, उसी पोस्ट का उसी डेटा चाहिए। तो दैट्स वाई ये कीवर्ड। और होम पेज के लिए हम इस्तेमाल करेंगे ये वाला फंक्शन और सिंगल डेटा को लेने के लिए ये वाला function. Okay, I hope you got the point. अब हमें अपडेट एंड डिलीट के ऊपर काम करना है, जो कि हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आप थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ और इसको ट्राई करते रहो, ठीक है। थोड़ा कॉन्सेप्ट वियर्ड होगा node जेएस के अंदर, थोड़ा वियर्ड, बट एक बार आप कोई कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, बहुत ही आसान सी चीज़ है, ठीक है। Thank you for watching this video, let's catch up in next one.